नमः शंभवाय च मयो भवाय च नमः शंकराय च महेश्वराय च नमः शिवाय च शिवतराय च। हर हर महादेव मित्रों, हर हर महादेव, हर हर महादेव। आने वाला है सावन, और वह सावन जिस सावन में भगवान शिव निरंतर पृथ्वी पर माँ पार्वती के साथ में वृषभ पर विराजमान होकर के निरंतर पृथ्वी का संचालन करते हैं, प्रत्येक व्यक्ति से मिलते हैं और उनके दुख दर्दों को सुनते हैं, उनकी मनोकामनाओं को पूर्ण करते हैं, उनके मनोरथों को पूर्ण करते हैं। किन के पूर्ण करते हैं यह विचारणीय है। तो विचारणीय क्या है कि मनोरथ किसके पूर्ण होते हैं और सर्व रूप से भगवान शिव किन पर कृपा करते हैं। तो यहाँ बात आती है श्रावण की। तो श्रावण का मतलब है संकल्प। श्रावण का अर्थात दूसरा भाग क्या है? संकल्प। जो संकल्प निहित होकर के करने वाले व्यक्ति हैं, जो कार्य करने वाले लोग हैं, तो उनके मनोरथों को, उनकी कामनाओं को, उनकी अरदास को, उनकी जो निवेदित किए हुए जो कामनाएं हैं उनको सुनने की हर प्रकार से अभिलाषा रखते हैं भगवान शिव। तो आज हम बताते हैं कि ओम नमः शिवाय का जो ये पंचाक्षरी मंत्र है, इसमें ओम कोई लोग लगाते हैं, कोई नहीं लगाते हैं। फिलहाल नमः शिवाय का जो पंचाक्षरी मंत्र है, वो पंचाक्षरी मंत्र आप कितने जप करने का संकल्प ले रहे हैं। तो पंचाक्षरी मंत्र में आप पाँच लाख इस सावन में कितने लाख करने वाले हैं, एक लाख जप करने वाले हैं या पाँच लाख जप करने वाले हैं या इक्कीस लाख जप करने वाले हैं। वैसे तो कुछ लोग रुद्री करते हैं। रुद्री का मतलब होता है कि एक रुद्री, दो रुद्री, तीन रुद्री, चार रुद्री, पाँच रुद्री, छः रुद्री, इस प्रकार से जो बारह रुद्री करता है, जो बारह रुद्री करता है मतलब बारह लाख जप करता है, वो भगवान शिव का अनन्य हो जाता है। पाँच लाख करने पर एक पुरुषचरण माना जाता है, जो संक्षिप्त पुरुषचरण है वो पाँच लाख करने पर उनका पुरुषचरण होता है। बारह लाख करने पर बारह ज्योतिर्लिंगों की विशेष कृपा प्राप्त होती है। इक्कीस, सत्ताईस, इक्यावन लाख, चौवन लाख या एक करोड़, आपके अंदर कितनी क्षमता है इसका भी पता चलता है। जब आप एक बार रत हो जाते हैं, निरत हो जाते हैं किसी कार्य में, तो निश्चित रूप से आपके लिए वह बड़ा पुण्य प्रदायी होता है, बड़ा सुखदायी होता है। आने वाले ग्यारह महीने में अगर जो आपको सुधारने हैं, आने वाले ग्यारह महीनों महीनों को अगर जो आपको पुष्ट रखना है, हृष्ट रखना है, मस्त रखना है और अपने आप को चैतन्यता प्रदान करनी है, चैतन्य रहना है और बहुत सारे विशेष कृपा आपको भगवान भोलेनाथ की चाहिए, तो इस सावन में आपको संकल्प लेना होगा। पंचाक्षरी मंत्र का जप या आपको दी हुई दीक्षा में मिला हुआ भगवान शिव का कोई भी मंत्र जिसको आप कितना संख्या में जप रहे हैं, किस आसन से बैठना है, कितनी देर, कम से कम इतनी माला करके ही थोड़ी देर के लिए अगर जो विश्राम भी करना है, विराम देना है तो इतनी देर के लिए देना है, या कैसे करना है, किस समय से इसकी संकल्प विधि क्या है, इसके नियम क्या हैं, ये सब चीज़ जानना परम आवश्यक होगा। मैं आपके सामने लेकर के आया हूँ इन सब विधियों के हेतु और इस हेतु से होगा आपका कल्याण। पंचाक्षरी मंत्र से प्रारंभ करेंगे हम। पंचाक्षरी मंत्र हमारे लिए बहुत ही फलदायी और सुखदायी होगा। मैं आने वाले समय में आपको ये भी बताऊंगा, जहां बीमारियां, जहां किसी प्रकार की बाधाएं और किसी प्रकार के अवरोध लगे रहते हैं, वहाँ पंचाक्षरी मंत्र के साथ में या अन्यत्र भी सावन का महीना है, महामृत्युंजय की एक माला कैसे करें, महामृत्युंजय कितने माला करने से क्या लाभ होगा, कम से कम एक माला किस विधि से की जाए। अगर जो हम 30 दिन सावन सावन में एक माला भी महामृत्युंजय की करते हैं उस विधि से, उस आसन पर बैठ करके, तो निश्चित रूप से साफल्यता प्रदायक यहाँ हमारे लिए सर्व रूप से सुशोभित करने वाला होगा और हमें कई कष्टों से निकालने वाला होगा। संजीवनी मत मंत्र होता है, मृत संजीवनी पाठ होता है, भगवान शिव के अन्यान्य ऐसे ऐसे प्रयोग हैं जिनके द्वारा हम बहुत ही मैं देख रहा हूँ कि अभी जो सावन में एक भक्तों का, भोलेनाथ के भक्तों का सैलाब उमड़ पड़ता है, तो उस सैलाब से आज मेरा निवेदन है कि वह किसी भी प्रकार से ओम नमः शिवाय इत्यादि का पंचाक्षरी मंत्र से लगा करके भगवान से शंकर के अन्य स्तोत्र मंत्र आदि का कैसे कैसे पाठ करें, क्या क्या विधियां हैं, वो मैं आपके सामने लेकर के आने वाला हूँ। आप अगले वीडियो को जैसे ही देखेंगे आपको बहुत सारी विधियों के बारे में पता चल जाएगा। नमः पार्वती पतये, हर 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 महादेव।